हेलो students, मैं लोकेंद्र राजावत Shree Jamuvay Institute के यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। डियर स्टूडेंट, आज हम देखने वाले हैं Rules of Divisibility की सीरीज का पार्ट नंबर सिक्स, जो कि हमारा लास्ट पार्ट होगा, जिसके अंदर हम कवर करेंगे छब्बीस से लेके तीस तक के सभी नंबर्स के डिविजिबिलिटी के रूल्स। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं छब्बीस का डिविजिबिलिटी रूल क्या है। तो इसको समझने के लिए हम पहले ये देखते हैं क्या हम छब्बीस को टू मल्टीप्लाई बाई थर्टीन लिख सकते हैं। अर्थात इसका मतलब हुआ कि हमें छब्बीस से अगर किसी नंबर को डिवाइड करना है तो उस नंबर को टू से भी डिवाइड करना पड़ेगा और थर्टीन से भी डिवाइड करना पड़ेगा। इसी चीज़ को मैंने यहाँ भी नोट कर दिया। देखो, किसी भी नंबर को अगर टू से डिवाइड कर सकते हो और थर्टीन से डिवाइड कर सकते हो तो वो नंबर क्या होगा, छब्बीस से भी डिविजिबल होगा। टू के लिए कैसे चेक करते हैं ये मैं पहले ही वीडियो में कवर कर चुका हूँ कि कोई भी नंबर अगर इवन है अर्थात सम है तो उस नंबर में टू का भाग जाएगा। और थर्टीन के लिए मैंने पार्ट थ्री में कवर किया है। तो सबसे पहले एक काम कीजिए, आप पार्ट नंबर सिक्स देखने से पहले एक से लेके पाँच तक के सभी पार्ट्स को देखिए, प्लेलिस्ट में जाइए, पूरी प्लेलिस्ट को देखकर फिर आप पार्ट नंबर सिक्स में आना, जिससे कि आपको वन से ट्वेंटी फाइव तक के सभी नंबर्स के क्या होंगे, डिविजिबिलिटी के रूल्स पहले से पता होंगे, तो आपको आगे कोई किसी भी रूल में प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसका कारण यह है कि जितने भी रूल्स पहले हम पढ़ चुके वो कहीं ना कहीं वापस से क्या होंगे, यहाँ पे यूज होंगे। तो आप सबसे पहले वहां जाइए, प्लेलिस्ट के शुरू के पांच वीडियोस को देखिए, उसके बाद में पार्ट नंबर सिक्स को देखना स्टार्ट कीजिए। तो सिक्सटी थर्टीन के लिए क्या होता है, मैंने यहाँ भी एक बार नोट कर दिया है। वो क्या होता है, हमें क्या करना होता है, ऐड करना होता है लास्ट डिजिट के चार गुना को, यानी कि लास्ट वाला डिजिट है उसका चार गुना करो और from rest of the number, बाकी का बच गया, जो बाकी की जो हमारी संख्या बच गई उसके अंदर से हमें क्या करना है, लास्ट डिजिट के चार गुने को जोड़ देना है। और ये स्टेप तब तक करनी है जब तक कि हमारा जो रिजल्ट है वो कितने डिजिट्स में नहीं आ जाए, दो डिजिट्स में नहीं आ जाए। तो इस एग्जाम्पल को देखते हैं इन दोनों रूल्स के हिसाब से, तो आपको और आसानी से समझ में आ जाएगा। देखो सबसे पहले तो क्या देखना है, इस वाले डिजिट को देखो, ये ये फोर है, इस वाले डिजिट को देखो ये क्या है, एट है। तो एट क्या होता है, इवन अर्थात सम होता है। इसका मतलब ये जो नंबर होगा ये क्या होगा, टू से डिविजिबल होगा। अब थर्टीन के लिए कैसे चेक करते हैं, तो लास्ट वाले डिजिट का चार गुना करना है। क्या बोला है, लास्ट वाले डिजिट का चार गुना करना है और उसको ऐड करना है फ्रॉम the rest number, यानी बाकी की जो संख्या बच गई उसके अंदर। तो देखो इसका चार गुना करेंगे तो कितना आएगा, बत्तीस आएगा, थर्टी टू।
बाकी के बचे हुए नंबर यानी इसके अंदर थर्टी टू को प्लस करना है, ये सिक्स होगा, जीरो होगा, वन होगा, टू होगा। यही स्टेप तब तक रिपीट करनी है जब तक कि हमारा आंसर दो डिजिट्स में नहीं आ जाए। तो देखो ये क्या है सिक्स, इसका चार गुना करेंगे तो कितना आएगा ट्वेंटी फोर। इसको किस में ऐड करना है, इसके अंदर ऐड करना है, फोर थ्री टू। फिर से वापस इसका चार गुना करना है तो ये कितना आएगा सोलह आएगा। तो ट्वेंटी थ्री में सिक्सटीन ऐड करेंगे तो ये आएगा thirty nine. Thirty nine thirteen से डिविजिबल होता है थ्री टाइम, तो हम बोल देंगे कि ये जो नंबर है ये क्या होगा थर्टीन से भी डिविजिबल है। अब देखो अगर ये नंबर दोनों से, दो और थर्टीन दोनों से डिविजिबल है तो हम बोल देंगे कि ये जो नंबर है ये क्या होगा ट्वेंटी सिक्स से भी डिविजिबल होगा। अब देखते हैं रूल ऑफ सत्ताईस क्या कहता है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, लास्ट डिजिट का आठ गुना करना है, यानी उसको एट से मल्टीप्लाई करना है और फ्रॉम the rest number में से उसको सब्ट्रैक्ट कर देना है, यानी कि लास्ट वाले डिजिट का आठ गुना करके बाकी की जो संख्या बच गई उसके अंदर से हमें क्या कर देना है, उसको घटाना। तो देखो इससे, इस एग्जाम्पल से हम समझते हैं। तो लास्ट वाला डिजिट क्या है टू, इसका एट टाइम कितना होगा सिक्सटीन, बाकी की बची हुई नंबर क्या है वन फिफ्टी वन, इसमें से सिक्सटीन माइनस करेंगे तो ये कितना आएगा वन थर्टी फाइव। फिर से वापस से रिपीट करेंगे इसी स्टेप को, तो फाइव को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा फोर्टी। इस फोर्टी को क्या करेंगे थर्टीन में से माइनस करेंगे तो ये आएगा minus twenty seven. Minus twenty seven क्या होगा ट्वेंटी सेवन से डिविजिबल होगा माइनस वन टाइम, तो हम बोल सकते हैं कि ये जो नंबर है वो क्या होगा ट्वेंटी सेवन से भी डिविजिबल होगा। इसको आप नोट कीजिए, अगली वाली स्लाइड पे हम ट्वेंटी एट से लेके थर्टी तक के नंबर्स को कवर करते हैं। अब हम देखते हैं रूल ऑफ अट्ठाईस क्या कहता है। तो क्या हम अट्ठाईस को फोर मल्टीप्लाई सेवन लिख सकते हैं? इसका मतलब हुआ कि वो जो नंबर है अट्ठाईस से अगर डिविजिबल है, इसका मतलब उस नंबर को फोर से भी डिविजिबल होना पड़ेगा और सेवन से भी डिविजिबल होना पड़ेगा। इसी चीज को मैंने यहाँ भी नोट कर दिया। देखो वो नंबर अगर फोर से और सेवन दोनों से डिविजिबल है तो वो नंबर अट्ठाईस से भी डिविजिबल होगा। तो फोर से कैसे डिविजिबिलिटी का रूल चेक करते हैं हम, ये मैंने पार्ट नंबर वन के अंदर कवर किया है, तो आप वहां जाके पहले उसे देख लीजिए और फिर इस वीडियो पे आइए। और वैसे तो मैंने यहाँ भी लिख दिया है, सेवन के लिए मैंने पार्ट टू के अंदर सेवन का रूल कवर किया है, तो आप पार्ट टू देखकर फिर इस वाले रूल को देख सकते हो। तो मैंने यहाँ नोट भी कर दिया है। तो देखो रूल ऑफ फोर क्या कहता है कि लास्ट के जो टू डिजिट्स है उनको ही हम डिवाइड करके देखेंगे, अगर वो चार से डिविजिबल है तो पूरा नंबर क्या होगा चार से डिविजिबल होगा। तो एक एग्जांपल को अभी हम देखेंगे, पहले सेवन का रूल समझ लेते हैं। तो सेवन का रूल क्या कहता है, लास्ट के डिजिट का दो गुना करना है और सब्ट्रैक्ट फ्रॉम रेस्ट नंबर, यानी बाकी की संख्या में से उसको घटा देना है। तो देखो एग्जाम्पल से समझते हैं। तो लास्ट के दो डिजिट क्या है अट्ठासी, अट्ठासी के अंदर क्या होगा फोर से डिविजिबल होगा क्या अट्ठासी?
ये देखो फोर से डिविजिबल हो रहा है ट्वेंटी टू टाइम, इसका मतलब ये नंबर फोर से तो डिविजिबल है। अब क्या करना है, सेवन के लिए चेक करना है। तो इसको कैसे करते हैं, देखो लास्ट वाला जो डिजिट है इसका दो गुना करना है, कितना आएगा सिक्सटीन, और बाकी का बचा हुआ नंबर यानी कि फाइव फोर एट, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करना है तो ये कितना आएगा फाइव थर्टी टू। अब ये स्टेप वापस से रिपीट करनी है जब तक कि हमें छोटा नंबर नहीं मिल जाए। तो क्या होगा, फिर से इसका दो गुना करोगे तो ये कितना आएगा चार, और बाकी के बचे हुए नंबर यानी फिफ्टी थ्री में से क्या करो, चार को माइनस करो तो कितना आ गया फोर्टी नाइन। क्या फोर्टी नाइन सेवन से डिविजिबल होता है? सेवन की टेबल में सेवन टाइम आएगा, इसका मतलब ये नंबर सेवन से भी डिविजिबल है। हम कह सकते हैं कि अगर ये नंबर फोर और सेवन दोनों से डिविजिबल है तो ये जो नंबर है ये ट्वेंटी एट से भी डिविजिबल होगा। अब हम देखते हैं रूल ऑफ ट्वेंटी नाइन क्या है। तो देखो हमें क्या करना है, ऐड करना है लास्ट वाले डिजिट का थ्री टाइम करके फ्रॉम the rest number. बाकी का बचा हुआ नंबर है इसके अंदर क्या करना है, हमें लास्ट वाले डिजिट का तीन गुना करके ऐड कर दो। इस एग्जाम्पल से समझते हैं। देखो यहाँ लास्ट वाला डिजिट क्या है एट, एट का थ्री टाइम करेंगे वो कितना आएगा ट्वेंटी फोर। इसको किस में ऐड करना है, थर्टी फाइव के सॉरी थर्टी फोर के अंदर ऐड करना है, ये आएगा फिफ्टी एट। आप लोग वापस कर सकते हो या इसी को देख सकते हो। ट्वेंटी नाइन की टेबल में टू टाइम्स में कितना आता है फिफ्टी एट। मैं एक स्टेप और कर देता हूँ, एट का डबल कितना होगा, सॉरी ट्रिपल कितना होगा ट्वेंटी फोर। इस ट्वेंटी फोर को फाइव में ऐड करेंगे तो कितना आएगा twenty nine. Twenty nine twenty nine से डिविजिबल है, इसका मतलब ये जो नंबर है ये नंबर भी क्या होगा ट्वेंटी नाइन से डिविजिबल होगा। अब हम देखते हैं रूल ऑफ थर्टी क्या है। तो रूल ऑफ थर्टी ऐसे समझ सकते हो कि क्या हम थर्टी को क्या लिख सकते हैं, थ्री मल्टीप्लाई बाई टेन लिख सकते हैं। इसका मतलब वो नंबर तीन से भी डिविजिबल होना चाहिए और टेन से भी डिविजिबल होना चाहिए। इसी चीज़ को यहाँ भी नोट कर दिया है कि नंबर तीन और टेन दोनों से डिविजिबल है तो बोल देंगे कि वो पूरा नंबर थर्टी से भी डिविजिबल होगा। थ्री के लिए कैसे चेक करते हैं ये मैंने पार्ट वन में कवर किया है, मैंने यहाँ भी लिख दिया है। सम ऑफ डिजिट्स करके देखेंगे, अगर वो सम ऑफ डिजिट्स यानी अंकों का योग आ रहा है वो तीन से डिविजिबल है तो वो वो पूरी जो संख्या है वो भी क्या होगी, तीन से डिविजिबल होगी। और टेन का तो बहुत ही सिंपल रूल है, तुम्हें इकाई का अंक देखना है यानी वंस डिजिट को देखना, अगर वो जीरो आ रहा है तो वो नंबर क्या होगा, टेन से डिविजिबल होगा। तो इस एग्जाम्पल से समझते हैं। देखो ये नंबर टेन से डिविजिबल है क्योंकि इसका वंस डिजिट कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है, यानी कि इसका इकाई का अंक कितना है, जीरो है, तो ये नंबर टेन से डिविजिबल होगा। अब थ्री के लिए चेक करना है हमें, तो थ्री के लिए क्या करते हैं, सभी डिजिट्स का सम निकालो यानी सभी अंकों का योग निकालना है। तो थ्री और टू कितना हो गया सिक्स, और सिक्स और सेवन कितना, सॉरी थ्री और टू हो गया फाइव, फाइव और सेवन कितना हो गया twelve, twelve plus zero twelve. क्या ट्वेल्व थ्री से डिविजिबल होता है? हाँ, फोर टाइम डिविजिबल हो रहा है। इसका मतलब हम बोल सकते हैं नंबर थ्री से भी डिविजिबल है। अगर ये नंबर थ्री और टेन दोनों से डिविजिबल है तो ये नंबर क्या होगा, थर्टी से भी डिविजिबल होगा। ये भी आप लोग नोट कर लीजिए। इसी के साथ Rules of Divisibility की ये सीरीज हमारी खत्म होती है। इसके लिए आप प्लेलिस्ट में जाइए, इसके एक से लेके सभी पार्ट सिक्स पार्ट्स को देखिए और कोई भी अगर उनमें डाउट हो तो कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो को लाइक जरूर करना और please subscribe our YouTube channel and press the bell icon. और thank you.